बेता ओपी छेतर अंतरगत DMCH के प्रिंसिपल ओफिस के पॉटिको से 3,05,000 रुपे का लूट के कार्ड का उद्वेरन एफ सनलिप्त अप्राद कर्मियों की गिरफतारी तथा लूटी गई राशी का बढ़ामादगी तरभंगा पुलिस ने कर ली है वरिये पुलिस अधिचक बाबुराम ने बेता ओपी में पतरकारों को बताया की दिनाग 36.2021 करीब 12 बजे DMCH प्रिंसिपल ओफिस के पॉटिको के पास से DMCH के करमचारी कमल देव नारायन के मोटर साइकल से उतर कर ओफिस जाने के करम में मोटर साइकल पर सवार दो औग्यात अपराद करमियों के द्वारा 3,50,000 रुपए छिंताई करने के घटना कारित की गई जिसके संबन में लहरिया सराही बेता थाना कांड संख्या 289,21 दिनाग 36.2021 धारा 399 में दर्ज किया गया तथा कांड का अनुसंधान प्राणब किया गया कान पर्तिवेटित होने के पशात संबनी थाना एफ तकनिकी शाखा की पुलिस परदिकारियों करिमयों के द्वारा वादी के बैंक से पैसान निकासी तता छिंताई की घटना अस्थल एफ अपराद करमियों के भागने वाले एरिया में लगे CCTV का अवलोकन किया गया जिसके बाद अपराद करमी के पहनावे एफ मोटर साइकल से घटना कारित करने वाला अपराधी कोड़ा गैंक का होना संभावना परतित हुई थी CCTV फुटेज के आधार पर अपराद करमी का पहचान एफ ग्रफतारी हेटू एक टीम पी और नी अमित कुमार थाना अध्यक सिंग्वारा थाना के निर्थित में तक्निकी शाखा की पुलिस करमियों को कठियार जिला के कोड़ा थाना में सत्यापन एफ छापे मारी हेटू जिसके बाद उक टीम के द्वारा कान में समलिप्त एक अपराद करमी सुमित कुमार की पहचान हुई जिसके बाद कोड़ा थाना के सयोग से ग्राम नया टोला जुरावगंज में छापे मारी कर दिनाक साथ आर्ट छे दोजरे किस की रातली में सुमित कुमार पिता जुरावगंज थाना कोरा जिला कठ्यार गिरफतार अपराद करमी का अपरादिक इतिहास का पता क्या जा रहा है दूसरे अपरादी की भी पहचान कर ली गई है जल ही उसकी भी गिरफतारी कर ली जाएगी इस कारिये में अमित कुमार सिंग्वारा थाना परभारी तथा तकनीके सेल के करमी द्वारा सराहनी ये कारिक किया गया जिने प्रिस्केट किया जाएगा यूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड में स्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और दैने कामी तांजीन न्यूस पेपर दरभंगा